बी एवेर, बी हैपी, एंड बी हल्दी. मैं डॉक्टर संतोष कुमर, प्रोफेशर ओफ इरोलोजी हूँ एक प्रीमियर हेंथ इंस्टिटूट पीजी आई चंडीगड में. मैं किड्नी कैंसर, प्रोस्टेट कैंसर, ब्लाडर कैंसर, किड्नी में रुकावड, प्रोस्टेट इसे रिलेटेड डिजीज का इलाज करता हूँ. तो एक बहुत ही कॉमन प्रोब्लम आजकल है विटाइमिन डी डिफिशन्सी. चालिस से असी से नभे परसेंट लोगों में विटाइमिन डी की डिफिशन्सी है इंडिया में. इसके बहुत सारे वज़े हैं, जैसे कि सभेर यूज नहीं करना, कॉर्ड लीवरवाइल हो गए, मस्टूम हो गए, या एडिक्वेट अर्ली मॉर्निंग सन एक्स्पोजर नहीं होना. उसके कारण बहुत सारे प्रोब्लम हो सकते हैं, जैसे बर्डी एक, मसल एक, वीकनेस, फैटेग, बोनी पेन, मस्कुलर पेन, लॉस आप सवेरे फ्रेस नहीं महसुस हो सकते हैं, और इसके अलावा एक मेल सेक्स की प्रॉब्लम हो सकती है, वो हो सकती है, आपकी सेक्शुल प्रफॉर्मेंस पूर हो, आप अपने बेडरूम में सफल नहीं हो, ये बिटाइमिन डी की डिफिशियंसी के कारण हो सकती है, कि टाइर्ड हैं, तो आपकी लिविटो कम होगी, आपकी एरेक्शन एस्ट्रॉंग नहीं होगी, और सेक्शुल प्रफॉर्मेंस पूर होगा, इसके साथ साथ विटाइमिन डी जो है, वो मेल हार्मन जो होता है, टेस्टो एस्ट्रॉन, जो की सेक्स के लिए रेस्पॉंसिब करता है, तो एदी आप विटाइमिन डी की डिफिशेंसी है, तो अपने वेडरूम में आपकी परफॉर्मेंस पूर होगी, एदी एरेक्शन और इसके साथ साथ टेस्टो एस्ट्रॉन भी कम हो सकती है, तथा एस्पर्म की क्वालिटी भी पूर हो सकती है, और फर्टिलिट में प्रॉब्लेम, मसल वीकनेस, फैटिग, मसल पेन, बोनी पेन और उसके साथ साथ आपका सेक्शुल प्रॉब्लेम है, एरेक्शन की प्रॉब्लेम है, बेडरूम में पूर परफॉर्मेंस है, तो विटाइमिन डी का चेक कराएं और विटाइमिन डी को रिप्लेस करें, Be happy, be healthy and be blessed.